Good morning and welcome back to today's lecture of thermic fluid heaters oblique hot oil systems in chemical plants. आज हम बेसिकली ये बात करेंगे कि ये जो Hot oil systems या Thermic Fluid Heaters होते हैं, इनका बेसिक सेटअप क्या होता है, उस सेटअप के क्या-क्या पार्ट्स होते हैं, उन पार्ट्स का क्या-क्या रोल होता है and various other things like hot oil की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है, इन सारी चीज़ों के बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना ज़्यादा वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड से शेयर कीजिए। ये जो लेक्चर इसके PDF का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जिसको भी डाउनलोड करना है वहाँ पे जाके डाउनलोड कर सकता है। सबसे पहले हम बात करते हैं बेसिक सेटअप की। तो याद रखिएगा, यहाँ पे मैंने एक डायग्राम दिखाया है, इस डायग्राम को गौर से देखिए। सबसे टॉप पे एक expansion tank दिया हुआ रहता है। इस expansion tank पे आपके दो ही दो लाइनें हैं, एक हॉट ऑयल मेकअप लाइन है, एक आपकी ओवरफ्लो लाइन दी हुई है। इस expansion tank से एक लाइन सीधा आपके पंप में आ रही है और ये पंप आपका यहाँ पे एक Thermic Fluid Heater लगा हुआ है, जिसकी ट्यूब्स में आपका ये जो ऑयल है, ये ऑयल आपका यहाँ पे फ्लो करता है एंड यहाँ पे हीटिंग होती है। हीटिंग के लिए आप various components like electrical heaters आते हैं या फिर फ्यूल बर्न हीटर्स भी आते हैं, वो आप यूज़ कर सकते हैं। ये हीटिंग होने के बाद में ये आपका Reactors में ट्रांसफ़र होता है, रिएक्टर की जैकेट्स में। Then reactor की जैकेट से ये होता हुआ यहाँ पे आके expansion tank से नीचे की तरफ जो लाइन पंप में आ रही है, ये वहाँ पे आके इसमें एडअप होता है। इस पूरे सेटअप के बारे में मैं यहाँ पे आपको डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, because आगे की स्लाइड्स में मैं काफ़ी ज़्यादा डिटेल में इस पर बात करने वाला हूँ। मीन्स अगर आप बेसिक कंपोनेंट्स की बात करते हैं तो it includes expansion tank, pump, thermic fluid heaters and reactors. अब आपके दिमाग में ये चीज़ आ रही होगी कि आखिर Thermic Fluid Heaters की ज़रूरत पड़ती क्यों है। तो याद रखिएगा कि कई बार हमें प्रोसेस कंडीशंस ऐसी मिलती हैं कि आपको 300 डिग्री, 350 डिग्री के आसपास में टेम्परेचर्स मेंटेन करना है। अगर आप इतने हायर टेम्परेचर्स पे जाएंगे तो आपको काफ़ी हाई प्रेशर की स्टीम चाहिए होगी, जो फिजिबल नहीं हो पाता है कि आप उतने हाई प्रेशर की स्टीम प्रोड्यूस करें अपने प्लांट में, because उसमें आपका जो कंजम्पशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। And it is also unsafer कि आप उतने हाई प्रेशर की स्टीम अपने प्लांट में यूज़ करें। सो इन that case जो आपके पास में बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल रहता है वो होता है hot oil system, because hot oil systems में आप easily in a controlled way 300 350 degree तक के टेम्परेचर्स आप अचीव कर सकते हैं। ये जो सिस्टम्स होते हैं ये सबसे बेस्ट ऑप्शन रहते हैं अगर आपको हाई टेम्परेचर्स पे जाना है। They have high capacity heating systems, ये फुली ऑटोमेटिक सिस्टम्स रहते हैं, इनका जो कंट्रोलिंग रहता है वो काफ़ी ईजी रहता है।
एंड इनका जो इंस्टॉलेशन है वो भी काफ़ी इजी है और इसमें जो फ्लूइड हीटर है उसको various type of fluids fuels के साथ में आप इजीली ऑपरेट कर सकते हैं। सो, ये कुछ बेसिक रीजंस हैं जिनकी वजह से हम Thermic Fluid Heaters को यूज़ करते हैं। अब आपके दिमाग में ये चीज़ आ रही होगी कि इसमें ऑयल कौन सा यूज़ करना है, तो याद रखिएगा ऑयल का सिलेक्शन करने से पहले आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है। फर्स्ट थिंग कि ऑयल आपका ऐसा होना चाहिए जिसकी heat transfer properties means heat transfer coefficient काफ़ी अच्छा होना चाहिए आपके ऑयल का। सेकंड, आपका जो ऑयल है वो काफ़ी ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे काफ़ी ज़्यादा देर तक एक्सपोज रहेगा, तो आपका ऑयल किसी भी तरीके से थर्मली स्टेबल होना चाहिए ताकि वो हाई टेम्परेचर्स पे डिकम्पोज ना हो। नेक्स्ट वन, उसकी जो विस्कोसिटी है वो एंटायर रेंज पे हमेशा लोअर साइड में होनी चाहिए। आपका मटेरियल, आपका ऑयल कहीं भी सॉलिडिफाई नहीं होना चाहिए लोअर टेम्परेचर्स पे। ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली होना चाहिए ताकि अगर कहीं पे लीकेज या स्पिलेज हो जाता है तो ये आपके इन्वायरमेंट को किसी भी तरीके से कंटेमिनेट ना करे। एंड इसका जो फ्लैश पॉइंट है वो काफ़ी हायर साइड में होना चाहिए ताकि अगर कभी गलती से लीकेज हो भी जाता है तो फायर लगने के चांसेस बिल्कुल नेग्लिजिबल होने चाहिए। इसके कुछ एग्जाम्पल्स की हम बात करते हैं तो जो इजली यूज़ किए जाते अपना थर्मिक ऑयल्स हैं वो है आपका high therm 500, high therm 600 and various other grades are also available in market. सबसे पहले हम बात करते हैं Thermic Fluid Heaters की। तो यहाँ पे जस्ट मैंने आपकी समझने के लिए क्रॉस सेक्शन दिखाया हुआ है। यहाँ पे आप ये देखिए, यहाँ से आपका हॉट ऑयल इन कर रहा है, अंदर आपकी इस तरीके से राउंड शेप में कॉइल्स लगी हुई हैं और यहाँ से घूमता हुआ आपका हॉट ऑयल यहाँ से आउट कर रहा है। इसमें अंदर हीटिंग के लिए आप इलेक्ट्रिकल कॉइल्स का भी यूज़ कर सकते हैं इसके सेंटर में, या फिर यहाँ पे बर्नर से आप, आप कोई फ्यूल आप पर्ज करके उसके भी थ्रू आप हीटिंग कर सकते हैं। तो ये बेसिकली दो टाइप्स के रहते हैं, इलेक्ट्रिकल टाइप या फिर फ्यूल फायर्ड हीटर। वो डिपेंड करता है कि आपको कौन सा ज़्यादा फिजिबल लग रहा है, उसके हिसाब से आप इसका सिलेक्शन कर सकते हैं। पंप्स एंड Reactors, ये पंप्स और ये Reactors की अगर बात करते हैं तो इस पंप का खाली ये काम रहता है कि ये रिएक्टर की जैकेट्स में हॉट ऑयल को मूवमेंट करवाता रहता है ताकि जो भी हमें डिज़ायर्ड टेम्परेचर चाहिए वो हम अचीव कर पाएँ। Now the most important part of this whole setup, expansion tank. ये जो एक्सपेंशन टैंक सबसे टॉप पे दिया रहता है, आपके दिमाग में ये चीज़ आ रही होगी कि जब हम normal means water, hot water के सिस्टम्स की हम बात करते हैं तो वहाँ पे तो ये एक्सपेंशन टैंक्स हमने कभी नहीं देखे, तो यहाँ पे क्या ज़रूरत पड़ गई कि एक्सपेंशन टैंक्स की ज़रूरत आपको चाहिए रहती है।
तो याद रखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपके बिल्कुल टिप्स पे होनी चाहिए। फर्स्ट थिंग कि जो एक्सपेंशन टैंक होता है ये हमेशा रिटर्न लाइन में दिया जाता है। देखिए जैसे ये आपके दो Reactors हैं या एक्सचेंजर्स मान लीजिए, तो इनसे जो आने वाली लाइन आउट है ये उसमें आप देखिए एक्सपेंशन टैंक का कनेक्शन किया जाता है। तो first thing is expansion tanks are always fitted in the return line which acts as a buffer for the change in volumes of thermic fluid. ये एज अ बफर एक्ट करते हैं ताकि जो भी आपके थर्मिक फ्लूइड का वॉल्यूम चेंज हो ये उसको इजीली कैटर कर पाएँ। याद रखिएगा कि यहाँ पे आप पानी नहीं यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे आप Hot Oil यूज़ कर रहे हैं और इसका कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन काफ़ी ज़्यादा रहता है। अगर आप सेवन टू एट परसेंट वॉल्यूम इसका इंक्रीज होता है जब आप हंड्रेड डिग्री का टेम्परेचर राइज करते हैं। मीन्स अगर आप किसी सर्किट में Hot Oil घुमा रहे हैं और आपने उसका टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री राइज किया तो उसका जो पहले का वॉल्यूम प्रेजेंट था उसके कंपैरिजन में वो वॉल्यूम सेवन टू एट टाइम्स बढ़ जाएगा। तो आपको उस वॉल्यूम को कैटर करने के लिए ये एक्सपेंशन टैंक ऊपर लगाया जाता है। Because एक बार आपने इसके सेटअप में मान लीजिए Hot Oil आपका रोटेट कर रहा है, आपने पहले यहाँ पे सेट पॉइंट डाला हुआ है सौ डिग्री, then आपने आपका सेट पॉइंट दो सौ डिग्री कर दिया है। इन that case जो आपका वॉल्यूम राइज होगा, मान लीजिए आपका पहले का वॉल्यूम था हंड्रेड परसेंट, उसके बाद में वो वॉल्यूम सेवन परसेंट राइज होके वन हंड्रेड सेवन परसेंट हो गया, तो ये जो सेवन परसेंट का राइज हुआ है वो वो वॉल्यूम कहाँ पे जाएगा? उस वॉल्यूम को कैटर करने के लिए यहाँ पे एक्सपेंशन टैंक दिया जाता है ताकि वो जो भी वॉल्यूम में चेंज आएगा वो यहाँ पे आके एक्सपेंशन टैंक में आपका ऑयल जमा हो जाएगा और बाकी आपका circuit as it is move करता रहेगा। जो एक्सपेंशन टैंक का सिलेक्शन है ये पूरी तरीके से डिपेंड करता है कि जो आपके सिस्टम के वॉल्यूम है वो कितना होना, वो कितना है, उसके बेसिस पे आप एक्सपेंशन टैंक का वॉल्यूम डिसाइड करते हैं। सो होप आपको एक्सपेंशन टैंक की ज़रूरत क्यों पड़ती है ये बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। आपके Hot oil system में जो भी आपका ऑयल प्रेजेंट है उसका जो वॉल्यूम चेंज होता है उसको कैटर करने के लिए हम ये एक्सपेंशन टैंक लगाते हैं और ये हमेशा रिटर्न लाइन में होता है। अब एक्सपेंशन टैंक्स के बारे में कुछ और बातें। एक्सपेंशन टैंक का जो वॉल्यूम होता है ये जो आपका टोटल सिस्टम है, इस टोटल सिस्टम वॉल्यूम के एटलीस्ट ये 25% होना चाहिए ताकि ये इसमें जो भी चेंजेस आए ये उसको कैटर कर सके। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू की वजह से इसको हमेशा एक सेफ लोकेशन पे रखा जाता है।
और इसका जो ओवरफ्लो लाइन है, जैसा कि मैंने आपको पहले के डायग्राम में दिखाया था, इसका इसमें जो ओवरफ्लो यहाँ से निकलता है एक्सपेंशन टैंक से, मान लीजिए कि कभी ऑयल आपने थोड़ा सा मिसमैच कर दिया और ये इसका ऑयल यहाँ से ओवरफ्लो होता है, तो वो हमेशा एक सेफ आपके पास में टैंक होता है, इट मे बी अंडरग्राउंड और इट मे नॉट बी, ये सीधा उसमें जाके कनेक्ट हो जाता है। इसमें एक ऑयल मेकअप की लाइन भी दी जाती है जिसका काम रहता है इसमें ऑयल के लेवल को मेंटेन करना। इसमें बेसिकली एक एलआई लगा रहता है, उसमें लो लेवल और हाई लेवल के पॉइंट्स दिए जाते हैं लेवल ट्रांसमीटर से, उसके हिसाब से हम इसमें ऑयल का लेवल मेंटेन करते हुए चलते हैं। एक्सपेंशन टैंक जो रहते हैं ये हमेशा याद रखिएगा कि जो आपका नॉर्मल सर्किट है, जो ये नीचे वाला पूरा सर्किट है जिसमें ऑयल घूम रहा है, इसकी जो टॉप मोस्ट लाइन है, जो इसका हाईएस्ट पॉइंट है, उससे कम से कम 1.5 से 2 मीटर ऊपर की साइड में दिया जाता है। ये हमेशा अपने दिमाग में रखिएगा। और ये हमेशा ध्यान में रखा जाता है कि कभी भी आपका पंप जो है वो ड्राई ना घूमे, इसीलिए जो एन पी एस एच है एट पंप सक्शन, ये एटलीस्ट 0.5 टाइम्स मोर होना चाहिए N P S H that is being required by the pump. अब एक और चीज़ मैंने पहले नहीं बताई, यहाँ पे बताता हूँ कि कई बार एक्सपेंशन टैंक के साथ में आपका Deaerator भी दिया जाता है। लाइक ये देखिए, ये ऊपर आपका एक्सपेंशन टैंक है, नीचे Deaerator आपका दिया हुआ है। जैसा कि नाम सजेस्ट करता है, Deaerator का काम रहता है जो भी आपका ऑयल घूम रहा है उसके अंदर कहीं पे अगर कोई भी एयर लॉक हो जाती है, या फिर बिकॉज आपका हॉट हाई टेम्परेचर पे हॉट ऑयल है, या फिर आपका उसमें किसी भी तरीके के लो बॉयलर्स हैं, जो लो बॉयलर्स आपके कहीं पे जमा होने लग जाते हैं सेटअप के अंदर, तो उनके निकालने के लिए आपका यहाँ पे नीचे आप ये देखिए, ये, ये आपका डीएरेटर्स दिए जाते हैं। Working is very easy. Deaerators के अंदर ऑयल आता है और यहाँ से जो भी आपका इनके अंदर गैसेस प्रेजेंट है वो यहाँ से वेंट से बाहर निकल जाती है। Deaerator की जो टैंक की कैपेसिटी होती है ये डिपेंड करती है कि किस फ्लो रेट पे उसमें ऑयल आने वाला है। जो Deaerator है इसको बेसिकली डिज़ाइन किया जाता है to take care of the expanding expansion fluid during expansion time, along with उसमें जो भी ट्रैप्ड गैसेज हैं वो उसको बाहर निकाल सके। सो, ये कुछ बेसिक चीज़ें थी जो आपको Hot oil systems के बारे में बिल्कुल टिप्स पे होनी चाहिए। So that's all for today's lecture. Next lecture में हम अगेन मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ में। Till then, good bye, have a nice day.